बिल्किस बानो गैंग रेप के 11 दोसियों को गुजरात सरकार द्वारा छोड़े जाने के बाद लोग लगतार गुजरात सरकार पर सवाल उठा रहे हैं और अपनी राए रख रहे हैं नमस्कार सलाम मैं आकिव रजान निउस प्लस से टेमसी सांसद महुआ मोहितरा का बयान आया है लगतार ट्वीटर पर महुआ ट्वीट कर देश से सवाल पूछ रही है और जमकर लोगों को असरकार से भी जो है सवाल कर रही है महुआ ने अपने पहले ट्वीट में लिखा कि गरवती मां के बच्चे वो उसके पेट में मारा और एक बच्ची को उसके सामने मार दिया गया और अब हत्यारों को छोड़ दिया गया है और हमें सिखाये जाता कि महिलाओं की समान कैसे की जाए आगे लिखा कि किसी भी महिला के साथ नयाय ऐसे कैसे खतम हो सकता है महुवा मोहितरा ने गोदी मीडिया को भी जम कर लताड़ा है महुवा मोहितरा ने गोदी मीडिया से भी सवाल करते हुए लिखा कि आज वह दलाल पतरकार कहा है जो न्यूज रूम में बैट कर चिलाते हैं क्या उपर से डैडिस का आदेश नहीं आया है। महुआ ने लिखा कि देश को ये तै करना होगा कि बिल्किस बानो देश की महिला थी या अब सिर्फ केवल मुस्लिम है। वही सिफसेना की सांसत प्रियंक चतरवेदी का भी बयान आया है। बलतकारियों के समर्थन में रैली और उनका समर्थन पुराना एजेंडा फिर से चालू कर दिया है। भारतिय जन्तापाटी के विधायक सीके रावल जी ने बयान दिया है। रावल जी ने कहा कि बिल्किस बानों के रेपिस्ट ब्राह्मन समाच के थे जिनके संसकार अच्छे थे। यह वीडियो देखे कि क्या कुछ कहा रावल जी ने। पहाई के बाद एहमदाबाद में महिलाओं ने भी उनके खलापत पर दर्शन रैली निकाला है। अगर आप हमारे वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे हैं तो मारे पेच को लाइक कर ले। कमेंट करना ना भूले। अगर आप हमारे वीडियो को यूटुब पर देख रहे हैं तो मारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। बेल आक इंद बादे। बहुत बहुत शुक्रिया। झाल